हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं bubble Sort के बारे में। देखिए bubble Sort सबसे पहले समझ लेते हैं bubble Sort होता क्या है। देखिए bubble Sort को एक और नाम से बोलते हैं जिसको बोलते हैं एक्सचेंज सॉर्ट। इसको एक्सचेंज सॉर्ट बोलते हैं। bubble Sort हमेशा स्मॉल डेटा सेट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, स्मॉल डेटा सेट के लिए, ठीक। ये चीज़ याद रखने ये रखिएगा कि bubble Sort हमेशा स्मॉल डेटा के लिए यूज़ होता है। अगर हमारे पास लार्ज डेटा सेट होगा तो bubble Sort में बहुत टाइम लग जाएगा, इसीलिए हम लोग लार्ज डेटा सेट पे bubble Sort का काम नहीं करते, यूज़ नहीं करते हैं, ठीक। अब bubble Sort में क्या होता है कि हमारे पास एक एरे होती है और उसमें क्या करना होता है, हमको सॉर्टिंग करनी होती है। तो हम लोग दो नंबर को कंपेयर करते हैं। अगर पहला नंबर छोटा है दूसरे नंबर से तब तो हम लोग नंबर को ऐसे ही रहने देंगे, अगर बड़ा है तो हम लोग उसको स्वाइप कर देंगे। वो कैसे करते हैं चलिए जानते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल में हमारे पास एक एरे है, इसमें वैल्यू है fifteen, then sixteen, then six, then eight, then five. इसका इंडेक्सिंग नंबर है zero one two three four, यानी कि हम लोगों ने इंडेक्सिंग नंबर लिख लिया जीरो से फोर, तो यानी हमारे पास कितनी वैल्यू है। अगर हम बात करें कि ए हमारी कितनी है, फाइव, टोटल फाइव वैल्यूज हैं और इस एरे का नाम दे देते हैं फाइव, ठीक। देखिए bubble Sort में पासेस में हम लोग वर्क करेंगे। हम लोग एक पास में पूरा यहाँ से लेकर यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक मूव करते चले जाएंगे, ठीक। वो हमारा एक पास कंप्लीट हो जाएगा। देन हम लोग सेकंड पास में हम लोग फिर उसको सॉर्ट करेंगे। कैसे सॉर्ट करेंगे चलिए जानते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग इसको और इसके एक्सीडेंट इसके, इसके जो पास में है यानी कि इंडेक्स नंबर जीरो और इंडेक्स नंबर वन को की जो वैल्यू को कंपेयर करेंगे आपस में। देखिए हम लोग चेक करेंगे कि इंडेक्स नंबर आई जीरो की वैल्यू यानी कि फिफ्टीन क्या है, फिफ्टीन ग्रेटर देन सिक्सटीन नहीं, फॉल्स, यानी कि ये छोटा है, ठीक। ग्रेटर देन फिफ्टीन नहीं है, छोटा है, तो कोई दिक्कत नहीं, एज इट इज रहने देंगे हम लोग यहाँ पे, ठीक। यानी कि सिक्सटीन क्या है, बड़ा है किससे, फिफ्टीन से, तो एज नंबर को हम एज इट इज रहने देंगे। फिर हम लोग आगे मूव कर जाएंगे, ठीक, यहाँ पे आ जाएंगे। अब हम लोग सिक्सटीन को कंपेयर करेंगे, सिक्स से कंपेयर करेंगे, ठीक। यानी कि हम लोग साइड में लिखते चलें। देखिए हम लोग अब सिक्सटीन को कंपेयर करेंगे किससे, सिक्स से कंपेयर करेंगे। हम लोग ये चेक करेंगे कि सिक्सटीन ग्रेटर देन सिक्स, हाँ है, यानी कि सिक्सटीन छः हमारा क्या छोटा है, तो हम लोग क्या करेंगे इसको स्वाइप कर देंगे, यानी कि फिफ्टीन यहाँ आ जाएगा, फिफ्टीन तो पहले एडिट रहेगा, सिक्स यहाँ आ जाएगा और सिक्सटीन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। बाकी नंबर एज इट इज रहेंगे, ठीक। तो हम लोग कहाँ पहुँचे थे, यहाँ तक थे, तो इसको स्वाइप कर दिए थे। हम लोग आगे मूव कर जाएंगे यहाँ पे। फिर हमारा सिक्सटीन किससे कंपेयर होगा, एट से कंपेयर होगा। देखिए यहाँ पे फिर क्या है कि सिक्सटीन बड़ा है एट से, तो हम लोग एट और सिक्सटीन को स्वाइप कर देंगे, यानी कि उनकी वैल्यू, उनकी जो पोजीशन को एक्सचेंज कर देंगे। देन हमारा, हम लोग फिर इसको एक्सचेंज करेंगे, फिर चेंज करेंगे, तो हमारा फिफ्टीन यहाँ पे आएगा, सिक्सटीन सिक्स यहाँ पर आएगा। देन हम लोग सिक्सटीन की जगह एट आ जाएगा और एट की जगह सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक। नाउ बाकी वैल्यू एज इट इज़ लिख देंगे, ठीक। हम लोग कहाँ पे थे, इस पोजीशन पे थे, यानी कि इंडेक्स नंबर टू पे थे। नाउ हम लोग मूव करेंगे फिर यहाँ पे इंडेक्स नंबर थ्री पे मूव करेंगे, ठीक। इंडेक्स नंबर आप साथ में लिखते चलिएगा कि आपको डाउट ना हो। यहाँ पे इंडेक्स नंबर फोर, ठीक। नाउ इंडेक्स नंबर टू से थे, टू पे आप कहाँ पे चलेंगे, सिक्सटीन पे, यानी कि इंडेक्स नंबर थ्री पे चले गए। आप थ्री इंडेक्स को कंपेयर करेंगे इंडेक्स फोर के वैल्यू के साथ, यानी कि सिक्सटीन कंपेयर होगा फाइव के साथ। यहाँ पे चेक किया जाएगा कि सिक्सटीन क्या बड़ा है इंडेक्स नंबर जो फोर की वैल्यू है उससे, तो यानी कि सिक्सटीन ग्रेटर देन फाइव है, यानी कि फाइव हमारा क्या है, छोटा है सिक्सटीन से। तो हम लोग इसकी वैल्यू को चेंज कर देंगे, यानी कि एक्सचेंज कर देंगे। Fifteen six eight six sorry five, now यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन। इंडेक्स नंबर लिख देते हैं जीरो वन टू थ्री फोर। तो हमारा क्या हुआ, हम लोग लास्ट तक पहुँच गए, यानी कि हम लोग स्टार्ट यहाँ से किए थे और लास्ट तक पहुँच गए हैं, ठीक। अब हम लोग यहाँ पे थे इंडेक्स नंबर पे, ठीक, यहाँ पे थे हम लोग इंडेक्स नंबर पे। हम लोग अगर आगे मूव करेंगे तो हम लोग के पास आगे एक और वैल्यू होनी चाहिए जिससे हम लोग कंपेयर करेंगे। तो आगे कोई वैल्यू नहीं है तो हम लोग यहीं पे स्टॉप कर जाएँगे। तो हमारा क्या हुआ, ये पूरा एक पास में हो गया, यानी कि पास फेज वन, या कह लीजिए आप कह सकते हैं फेज वन कंप्लीट हो गया, और कह सकते हैं कि पास वन हमारा कंप्लीट हो गया। नाउ अभी भी हमारा डेटा सॉर्ट नहीं हुआ है, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, पास टू के लिए मूव करेंगे, ठीक। हम लोग अब ये चेक करेंगे, हम एज इट इज इसको उतार लेते हैं यहाँ पे पहले फिफ्टीन सिक्स एट फाइव और सिक्सटीन, ठीक। नाउ इंडेक्स नंबर लिख देते हैं जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक। नाउ सेकंड पास में क्या करेंगे, फिर से स्टार्टिंग से हम लोग कंपेयर करेंगे वैल्यू को, यानी कि हम लोग यहाँ से मूव करेंगे, इंडेक्स नंबर वन पे रहेंगे, ठीक। आई हम लोग मान लेते हैं इसको आई, ठीक, आई हमारा क्या है, जीरो पे है, ठीक। नाउ जीरो की वैल्यू को कंपेयर किया जाएगा किससे, इंडेक्स नंबर वन की वैल्यू के साथ, ठीक। यानी कि चेक किया जाएगा कि फिफ्टीन ग्रेटर देन सिक्सटीन है, ठीक है, यानी कि सिक्स हमारा छोटा है। आप इस तरह भी कर सकते हैं कि फिफ्टीन क्या लेस देन सिक्स है, ठीक, नहीं है, फिफ्टीन लेस देन सिक्स है, नहीं ये बड़ा है फिफ्टीन ना सिक्स से। तो हम लोग क्या करेंगे कि सिक्स फिफ्टीन की जगह सिक्स को रख देंगे और सिक्स की जगह फिफ्टीन को रख देंगे, यानी कि हमारा जो नया एरे बनेगा वो आएगा सिक्स यहाँ पे आ जाएगा, फिफ्टीन यहाँ पे आ जाएगा, बाकी same value as it is रहेंगी, ठीक। नाउ हम लोग क्या करेंगे, इंडेक्सिंग लिख देंगे जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक। नाउ आई यहाँ पे था ना, जीरो प्लेस पे यहाँ पे, ठीक। नाउ आई हमारा क्या मूव हो गया यहाँ पे। नाउ अब हम लोग कंपेयर करेंगे किसके साथ, इंडेक्स नंबर वन की वैल्यू जो, जो है फिफ्टीन, किससे कंपेयर करेंगे, इंडेक्स नंबर टू की वैल्यू जो कि है एट, इससे कंपेयर करेंगे। फिफ्टीन ग्रेटर देन एट, यानी कि फिफ्टीन जो इंडेक्स नंबर वन की वैल्यू जो कि फिफ्टीन है वो क्या ग्रेटर देन वैल्यू है इंडेक्स नंबर टू की जिसकी वैल्यू एट है, हाँ बड़ा, यानी कि जो इंडेक्स नंबर टू की वैल्यू क्या है, स्मॉलर है किससे, इंडेक्स नंबर वन से। तो हम लोग इन दोनों वैल्यू को क्या करेंगे, एक्सचेंज कर देंगे, स्वाइप कर देंगे। तो हम लोग 15 लिखेंगे, फिर 8 की वैल्यू कहाँ पे आ जाएगी, 15 की प्लेस पे, और 8 की प्लेस पे कौन सी वैल्यू आ जाएगी, 15 की वैल्यू आ जाएगी, देन बाकी वैल्यू एज इट इज हम लोग लिख देंगे। नाउ इंडेक्सिंग लिख देते हैं 0 1 2 3 4, हो गया। अब हमारा देखिए आई कहाँ पे आ गया, आई हमारा कहाँ पे था, इंडेक्स नंबर वन पे था, अब हमारा आई यहाँ पे आ गया। नाउ हम लोग अब फिर कंपेयर करेंगे किसके साथ, इन दोनों के साथ कंपेयर करेंगे। अब इसके साथ कंपेयर करेंगे, फिर वही काम हम लोग कि बाकी वैल्यू एज इट इज लिख देंगे, ठीक। नाउ 15 ग्रेटर देन 5, हाँ ट्रू है, यानी कि 5 हमारा छोटा है 15 से, तो हम लोग वैल्यू को स्वाइप कर देंगे, 5 हमारा यहाँ जाएगा और 15 हमारा यहाँ आ जाएगा, बाकी एज इट इज वैल्यू आ जाएंगी। नाउ आई हमारा कहाँ पे था, इंडेक्स नंबर टू पे था, आई हमारा कहाँ आ गया अब, इंडेक्स नंबर थ्री पे आ गया, ठीक। नाउ अब कंपेयर करेंगे इसके साथ, 15 ग्रेटर देन 16, यहाँ पे आएगा 15 greater than 16, no condition false हो गई यहाँ पे, 15 हमारा छोटा है 16 से, यानी कि ये दोनों हमारा वैल्यू क्या हो गई, शॉर्ट हो गई, वैल्यू शॉर्ट मिल गए। तो हमारा सेकंड फेज क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। नाउ मूव करते हैं थर्ड फेज की तरफ, क्योंकि अभी भी हमारा इस साइड का डेटा सॉर्ट नहीं हुआ है, ठीक, खाली हमारा इस साइड का डेटा क्या हो गया है, सॉर्ट हो गया है। नाउ अब बात करेंगे हम लोग, मूव करते हैं, मूव करते हैं पास थ्री की तरफ। तो हमारा जो लास्ट डेटा था वो क्या था, सिक्स एट फाइव फिफ्टीन और सिक्सटीन, इसका index number zero one two three four. Now हम लोग फिर मूव करेंगे स्टार्टिंग से, यानी कि हमारा आई यहाँ पे रहेगा। अब अब आई कंपेयर करेगा इसके साथ, इंडेक्स नंबर जीरो कंपेयर होगा इंडेक्स नंबर वन के साथ, ठीक। क्या चेक करेगा कि हमारा सिक्स ग्रेटर देन एट है, यानी कि इंडेक्स नंबर जो कि A zero greater than A one है, नहीं, कंडीशन फॉल्स हो गई। तो हम लोग एज इट इज़ को रहेंगे और आगे मूव कर जाएंगे। सिक्स हमारा एज इट इज़ रहेगा, हम लोग आगे मूव कर जाएंगे। हमारा आई अब कहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया। अब इसको किसके साथ कंपेयर करेंगे, इसके साथ, यानी कि ए जो वन है कंपेयर किया जाएगा किसके साथ, ए ऑफ टू, यानी कि इंडेक्स नंबर वन की वैल्यू क्या है एट, इंडेक्स नंबर टू की वैल्यू क्या है फाइव, यानी फाइव। किसके क्या होगा कि एट ग्रेटर देन फाइव, हाँ एट बड़ा है किससे, पाँच से। तो हम लोग इन दोनों की वैल्यू को क्या कर देंगे, एक्सचेंज कर देंगे, उनकी इन दोनों के प्लेसेस क्या कर देंगे, एक्सचेंज कर देंगे, यानी कि एट के प्लेस पे फाइव आ जाएगा और फाइव के प्लेस पे एट आ जाएगा, बाकी वैल्यू एज इट इज ही लिख दी जाएंगी। नाउ हम लोग फिर चेक करेंगे, हमारा आई कहाँ पे था, इंडेक्स नंबर वन पर था, आई हमारा यहाँ आ गया। अब इन दोनों वैल्यू के साथ कंपेयर किया जाएगा, यानी कि इंडेक्स नंबर टू को कंपेयर करा जाएगा इंडेक्स नंबर थ्री की वैल्यू के साथ, यानी कि आठ ग्रेटर देन फिफ्टीन, यानी कि eight greater than fifteen, false, condition false आ गई, मतलब ये ऑलरेडी सॉर्टेड है। फिर हम लोग आगे मूव करेंगे इस प्लेस पे, फिर इसके साथ कंपेयर होगा, फिफ्टीन कंपेयर होगा किसके साथ, सिक्सटीन के साथ, तो ये ऑलरेडी प्लेसेस है, कंडीशन फॉल्स हो गई यहाँ पे, तो ऑलरेडी ये क्या आ गया, प्लेस्ड है, ठीक, बड़ा है यानी कि हमारा सिक्सटीन छोटा है यहाँ पे, ठीक। आप हम हम ग्रेटर साइन कर लेके चल रहे हैं, आप स्मॉल का साइन लेकर भी चल सकते हैं, ठीक। नाउ ये दोनों पास हो गए, यानी कि हमारा जो लास्ट यानी कि पास थ्री में हमारा जो डेटा निकल के आया, सॉर्टेड निकल के आया, वो क्या आया, फाइव एट फिफ्टीन सिक्सटीन, ये हमारा डेटा निकल के आया। नाउ अभी भी हमारा डेटा सॉर्ट नहीं हुआ है, ठीक, ये हमारा क्या हो गया, पास थ्री कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं पास फोर की। नाउ हमारा डेटा क्या निकल के आया अभी तक, सिक्स फाइव एट फिफ्टीन और sixteen, index number zero one two three four. Now हमारा आई यहाँ पे है, नाउ आई कंपेयर किया जाएगा, आई ऑफ जीरो कंपेयर किया जाएगा किससे, ए ऑफ वन के साथ, यानी कि इन दोनों के साथ कंपेयर किया जाएगा। सिक्स ग्रेटर देन फाइव, ठीक, कंडीशन ट्रू हो गई, यानी कि ये बड़ा है किससे, पाँच से, इंडेक्स ऑफ फाइव, तो हम लोग इसका कर देंगे क्या, वैल्यू को एक्सचेंज कर देंगे, तो हमारा जो न्यू डेटा बन के आएगा वो क्या आएगा, फाइव यहाँ जाएगा और सिक्स हमारा यहाँ जाएगा। बाकी फिर आई को हम लोग मूव कराएंगे, आई हमारा यहाँ पे आ जाएगा, फिर आई हमारा यहाँ पे आ जाएगा, तो कंपेयर किसके साथ होगा, इन दोनों इंडेक्स के साथ कंपेयर किया जाएगा, ठीक। नाउ यहाँ पे five greater than eight, condition false हो गई, ठीक, यानी कि फाइव हमारा छोटा है एट से, तो हम लोग फिर आई को मूव करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा, आई हमारा यहाँ पे आ गया। अब कंपेयर किसके साथ होगा, आठ हो फिफ्टीन के साथ कंपेयर होगा, कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, ठीक, सॉरी हमारी क्या होगी, कंडीशन ट्रू हो गई कि फॉल्स हो गई, तो हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई फिर यहाँ पे, क्योंकि एट हमारा छोटा है पंद्रह से, तो हम आई को फिर से मूव कराएंगे, आई यहाँ पे आ गया। अब कंपेयर किसके साथ होगा, फिफ्टीन और सिक्सटीन के साथ कंपेयर होगा, sixty, fifteen greater than sixteen, condition false, तो हमारा मत-, इसका मतलब क्या हो गया, हमारी बाकी जो एरे है वो सॉर्टेड है, ठीक, तो हम लोग बाकी सबको एज इट इज़ ही उतार देंगे, तो हमारा डेटा क्या हो गया, सॉर्टेड मिल गया, ठीक ना। हमारा डेटा क्या हो गया, ये हमारा लास्ट डेटा है और सॉर्टेड डेटा मिल गया, इसको बोलते हैं Bubble Sort, ठीक। हमारा जो सॉर्टेड एरे मिली वो है फाइव सिक्स एट फिफ्टीन और सिक्सटीन, ये हमारा सॉर्टेड एरे है, इसी को बोलते हैं Bubble Sort, समझे। देखिए ये इजी वे है, Bubble Sort इजी वे है। और एक चीज़ याद रखिएगा दिमाग में कि Bubble Sort हमेशा शॉर्ट डेटा को के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बड़े डेटा के लिए हम लोग Bubble Sort का इस्तेमाल नहीं करते। Bubble Sort की वर्किंग आपको समझ में आ गई होगी कि हम लोग डायरेक्ट दो नंबर को कंपेयर करेंगे आपस में, अगर सेटिस्फाई कंडीशन कर रही हैं, ठीक, तो हम लोग ठीक है, अदरवाइज हम लोग उसकी वैल्यू को एक्सचेंज कर देंगे। यानी कि अगर हम लोग यहाँ चेक करेंगे कि फाइव ग्रेटर देन सिक्स है, कंडीशन फॉल्स हो गई, यानी कि हमारा जो फाइव है वो छोटा है सिक्स है, तो हम लोग उसको एज इट इज़ रहने देंगे, फिर हम लोग आगे मूव कर जाएंगे, ठीक। फिर कंप्लीट करने के बाद हम एंड तक आएंगे, एंड तक जैसे ही आ जाएंगे तो वो हमारा एक फेज कंप्लीट हो जाएगा। देन हम लोग फिर से वहाँ पे, वहाँ फिर से आगे से स्टार्ट करेंगे, फिर से लास्ट तक जाएंगे, वो हमारा फेज टू कंप्लीट हो गया। देन हम लोग फिर से चेक करेंगे कि, कि, आ, जब तक ये, तब तक हम ये हम लोग जब तक चेक करेंगे जब तक हमारा पूरी जो एरे है वो सॉर्टेड नहीं हो जा रही है। इसको बोलते हैं bubble sort. Thank you everyone.